देश की सर्वोच्च अदालत से बुधवार को देश के विपक्षी दलों को एक बड़ा झटका दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस सहित चौदह विपक्षी दलों की एक याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया। इन दलों ने केंद्रीय एजेंसी सीबीआई, ईडी के दुरुपयोग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की थी, जिस पर सुनवाई करने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया। कोर्ट ने कहा कि नेताओं के लिए अलग नियम नहीं बना सकते। सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला विपक्षी दलों के लिए एक बड़ा झटका है, क्योंकि बीते कुछ दिनों अलग अलग राज्यों में सीबीआई और ईडी द्वारा जारी करप्शन के अलग अलग मामलों की जाँच पर विपक्षी दलों ने सवाल उठाए थे। विपक्षी दलों का कहना था कि केंद्र सरकार जानबूझकर विपक्षी दलों को परेशान कर रही है, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने उनकी याचिका पर सुनवाई करने से साफ इनकार कर दिया है। विपक्षी दलों की ओर से दायर याचिका में जाँच एजेंसियों को लेकर निर्देशा निर्देश जारी करने की मांग की गई थी। विपक्षी दलों का आरोप है कि सरकार विपक्षी दलों को परेशान करने के लिए एजेंसियों का इस्तेमाल कर रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका को सुनवाई के योग्य नहीं माना। ऐसे में विपक्षी दलों को अपनी याचिका वापस लेनी पड़ी। इससे पहले पांच अप्रैल को विपक्षी दलों की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट और कांग्रेस नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने तर्क दिया कि 2013-14 से 2021-22 तक सीबीआई और ईडी के मामलों में 600 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसमें से ज्यादातर जांच विपक्षी दलों के नेताओं के खिलाफ हो रहे हैं। अतः कोर्ट का अंततः कहना है कि एक राजनीतिक नेता मूल रूप से एक नागरिक होता है और नागरिकों के रूप में हम सभी एक ही कानून के अधीन आते हैं। सीजेआई ने साफ कहा है कि नेताओं के लिए अलग से नियम नहीं बना सकते।